जय माता दी, स्वागत है आप सबका ब्रह्मांशी में। कन्हैया को प्रसाद में छप्पन भोग लगाए जाते हैं, यानी छप्पन किस्म के व्यंजन। ये व्यंजन छप्पन ही क्यों होते हैं, चालीस, साठ या सत्तर क्यों नहीं? इसके पीछे एक गणित है। आज आपको सुनाऊंगी वही कहानी। कहते हैं कि माता यशोदा बाल कृष्ण को एक दिन में अष्ट प्रहर भोजन कराती थी, अर्थात आठ बार भोजन करते थे कन्हैया। एक बार जब इंद्र के प्रकोप से सारे व्रज को बचाने के लिए भगवान कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत को उठाया था, तब वो लगातार सात दिन तक गोवर्धन पर्वत को उठाए रहे, वो भी भूखे प्यासे, यानी उन्होंने अन्न जल कुछ ग्रहण नहीं किया था। आठवें दिन जब भगवान ने देखा कि अब इंद्र की वर्षा बंद हो गई है, तब सभी ब्रजवासियों को उन्होंने गोवर्धन पर्वत से बाहर निकल जाने को कहा और तब दिन में आठ पहर भोजन करने वाले बाल कृष्ण पे सभी को बहुत दया आई। सबका बड़ा प्यार भी उमड़ा उन पर और तब यशोदा मैया और सभी ब्रजवासियों ने उन्हें सात दिन के हिसाब से आठ पहर के भोजन यानी सात गुणा आठ छप्पन व्यंजनों का भोग लगाया। एक दूसरी मान्यता के अनुसार कहा जाता है कि गोलोक में भगवान कृष्ण राधा रानी के साथ एक दिव्य कमल पर विराजते हैं। उस कमल की तीन परतें होती हैं। इसके तहत प्रथम परत में आठ, दूसरी परत में सोलह और तीसरी पहर में बत्तीस पंखुड़ियाँ होती हैं। इस प्रत्येक पंखुड़ी पर एक प्रमुख सखी और मध्य में भगवान विराजते हैं। इस तरह कुल पंखुड़ियों की संख्या छप्पन होती है। यहाँ छप्पन संख्या का यही अर्थ है, अर्थात छप्पन भोग से भगवान श्री कृष्ण अपनी सखियों के संग तृप्त होते हैं। एक तीसरी मान्यता के अनुसार कृष्ण की गोपिकाओं ने उनको पति रूप में पाने के लिए एक माह तक यमुना में भोर में न केवल स्नान किया बल्कि कात्यायनी माँ की पूजा अर्चना की ताकि उनकी मनोकामना पूर्ण हो सके। तब श्री कृष्ण ने उनकी मनोकामना पूर्ण करने की सहमति दे दी। तब व्रत समाप्ति और मनोकामना पूर्ण होने के उपलक्ष्य में गोपिकाओं ने उन्हें छप्पन भोग लगाए थे। तो आ रही है कृष्ण जन्माष्टमी, तो आपको भी अगर कन्हैया के साथ साथ उनकी सभी गोपिकाओं को प्रसन्न करना है तो लगा दीजिए छप्पन भोग। <laughs> राधे राधे। आप सबसे आग्रह है कि मेरे बनाए गए वीडियोस अपने अपनों के साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ज़रूरी जानकारी होती है जो उन्हें भी हेल्प करेगी। और साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।